इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Casio F X double nine one E S plus calculator में आप किस तरह neutron magnetic moment constant की वैल्यू किस तरह देख सकते हैं calculator में, मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आप कैल्सी के कवर में देखिए, आपको यहाँ पर दिखाई देगा साइंटिफिक कांस्टेंट और यहाँ पर 20 नंबर पे जो सिंबल है म्यू एन, ये neutron magnetic moment constant का सिंबल है। अब मैं आपको calculator में दिखाता हूँ किस तरह हम neutron magnetic moment constant की वैल्यू सकते हैं। सबसे पहले आपको शिफ्ट का बटन दबाना है, उसके बाद आपको कांस्टेंट का बटन सात नंबर का, और फिर आपको कैल्सी के कवर में देखना है neutron magnetic moment constant का सिंबल जो है वो कितने नंबर पर है, तो वो बीसवें नंबर पर है। आपको यहाँ पर बीस इंटर करना है और फिर इक्वल का बटन दबा देना है।